So hey guys what is up मैं जानता हूँ कि इस वीडियो के लिए आप लोग जो है बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। ये साइंस की सबसे पहली चैप्टर वीडियो जो कि है matter in our surrounding.
देखिए, हमारा जो यूनिवर्स है ये दो चीज़ों से बना है, पहला है मैटर और दूसरा है एनर्जी। इस पूरे चैप्टर में जो है हम लोग मैटर की बात करने वाले हैं, उसमें भी जो बेसिक्स होते हैं वो इसमें बताए गए हैं। जैसे कि हमारे आसपास में बहुत सारी चीज़ें हमें दिखती हैं जिनके अलग अलग शेप्स होते हैं, साइज़ होते हैं और टेक्सचर। टेक्सचर मतलब कि उसकी बनावट कैसी है। जैसे कि कुछ चीज़ों को जो है हम लोग देख करके पता लगाते हैं कि वो जो है बहुत शाइनी है, या फिर किसी चीज़ को जो हम लोग छू करके ये महसूस करते हैं कि वो बहुत रफ है या फिर सॉफ्ट है, तो यही होता है टेक्सचर। अब यहाँ बताया गया है कि देखिए यूनिवर्स में जितनी भी चीज़ें हैं ये सब जो है मटेरियल से मिलकर बनी है, जिसको साइंटिस्ट ने नाम दिया है मैटर। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि आखिर ये मटेरियल क्या होता है। तो देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि एक तरह की चीज़ों से जो है बन जाती है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि अलग-अलग चीज़ों से जो है मिल करके बनती है। तो कोई भी चीज़ चाहे वो एक जैसी चीज़ों से मिलकर बनी हो, चाहे वो अलग-अलग चीज़ों से मिलकर बनी हो, इनको जो है सिंपली हम लोग मटेरियल कह देते हैं। और ये जो मटेरियल है ना, इसको साइंटिस्ट ने एक नाम दिया मैटर। अब आखिर ये मैटर क्या होता है? तो मैटर का मतलब हुआ कि कोई भी चीज़ जिसका मास हो और वॉल्यूम हो, मतलब कि वो जो है कुछ जगह ऑक्यूपाई, कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करती हो, उसे हम लोग बोलते हैं मैटर। तो यहाँ पर साइंटिस्ट ने मटेरियल को मैटर नाम इसलिए दिया क्योंकि जो मटेरियल है उसके पास भी मास होता है और वॉल्यूम होता है, मतलब कि वो भी कुछ स्पेस जो है ऑक्यूपाई करता है। यहाँ पे जो वॉल्यूम है इसका मतलब होता है कि आखिर किसी चीज़ ने कितना स्पेस ऑक्यूपाई किया है, मतलब कि कितना जगह उसने लिया है। बट वही अगर मैं मास की बात करूँ तो मास का मतलब होता है कि आखिर कोई चीज़ जो है उसके अंदर कितने पार्टिकल्स हैं। देखो जो मैटर है ये बहुत ही छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बना हुआ है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ मास की, तो ये जो मास है ये डिपेंड करता है पार्टिकल पर, मतलब कि अगर किसी मैटर में ज़्यादा पार्टिकल्स हैं इसका मतलब उसका मास ज़्यादा होगा, वही अगर किसी मैटर में कम पार्टिकल्स है इसका मतलब उसका मास कम होगा। तो अगर इसी चीज़ को मैं सिंपल में कहूँ तो जो मास है ये बताता है कि आखिर किसी मैटर में कितने पार्टिकल्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने इसको समझ लिया। यहाँ पर कुछ हमें जो है मैटर के एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे कि एयर हो गया, फूड हो गया, ट्री हो गया, स्टार्स हो गए, फिर आपके जो बुक्स हो गए, पेन्स हो गए, ये सारे क्या हैं तो मैटर है, क्योंकि इन सभी के पास जो है मास और वॉल्यूम है। तो यहाँ पर सिंपल क्या है ट्रिक मैटर को पहचानने का, तो जिस भी चीज़ के पास मास और वॉल्यूम होगा इसका मतलब कि वो मैटर है। अब चलो हम लोग देखते हैं कुछ नॉन मैटर्स को। तो देखिए अगर मैं कहता हूँ कि एक व्यक्ति जो है वो बहुत ही हैप्पी है, एक व्यक्ति बहुत ही सैड है और एक व्यक्ति बहुत ही एंग्री है, तो यहाँ पे ये जो हैप्पी, सैड और एंग्री है, क्या ये मैटर है?
तो यहाँ पर आप लोग कहोगे ये मैटर नहीं है, और ये मैटर क्यों नहीं है? क्योंकि इनके पास जो है कोई मास नहीं है और ना ही वॉल्यूम है, ठीक है। देखो नॉन मैटर जो है इनके और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि लव हो गया, लव का कोई मास और वॉल्यूम नहीं होता है। इसी तरह से थॉट हो गया, मीन जो विचार हमारे दिमाग में आता है, जो कुछ हम सोचते हैं, तो क्या इसका मास और वॉल्यूम है? तो नहीं है, इसलिए ये भी नॉन मैटर है। तो ये हमने देख लिया बेसिक्स इसके बारे में। अब थोड़ा सा और डिटेल में जानते हैं जो कि बुक में क्वेश्चन में आता है। जैसे कि ये पूछा जाता है कि जो कोल्ड है, कोल्ड का दो मीनिंग हो सकता है, या तो ये बताया जा रहा है कि कोई चीज़ ठंडी है, या फिर ये बताया जा रहा है कि किसी व्यक्ति को ठंड लग गई है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों ही केसेस में अब देखो कोल्ड जो है क्या उसका मास और वॉल्यूम है? तो नहीं है। यहाँ पर कोल्ड क्या है? तो एक टेम्परेचर है। जैसे कि हम लोग बोलते हैं ना कि कोई चीज़ बहुत गर्म है, कोई चीज़ बहुत ठंड है, तो जो टेम्परेचर होता है क्या इसका मास और वॉल्यूम होता है? तो नहीं होता है। इसलिए यहाँ पर कोल्ड हो गया या फिर आपको हॉट भी अगर पूछ देता है तो ये क्या है? तो ये नॉन मैटर है। इस तरह एक और क्वेश्चन जो कि थोड़ा ट्रिकी है, इसमें क्या है ना, आपसे पूछा जाता है कि जो ये स्मेल है, स्मेल क्या है, क्या वो नॉन मैटर है या मैटर? तो देखो यहाँ पर समझो जो ये स्मेल है इसका मतलब क्या होता है? सूंघना। तो ये जो स्मेल है, ये जो हम लोग सूंघते हैं, ये क्या है? तो ये हमारी एबिलिटी है, हमारी एबिलिटी है कि हम किसी चीज़ को सूंघ सकते हैं। तो आपसे अगर पूछा जाए कि स्मेल क्या है, मैटर या नॉन मैटर, तो स्मेल देखो ये तो हमारी एबिलिटी है, इसका कोई भी मास नहीं है, ना ही कोई वॉल्यूम है, तो ये कोई मैटर कैसे हो सकता है? तो सिंपल आंसर है कि ये नॉन मैटर है। बट अगर क्वेश्चन में ये दिया रहे कि स्मेल ऑफ परफ्यूम, कि इस परफ्यूम का स्मेल है, या फिर बोल सकते हैं किसी खाने की खुशबू है, लाइक स्मेल ऑफ फूड ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो स्मेल के साथ कुछ और चीज़ को भी लिंक किया गया है, जो कि हो गया परफ्यूम हो गया या फिर फूड हो गया। तो ये जो फूड है और जो परफ्यूम है, इनका कुछ ना कुछ वॉल्यूम तो होगा ही। जैसा कि हमने देखा था कि जो एयर है वो भी एक मैटर है, मतलब कि उसका भी जो है कुछ ना कुछ मास है और कुछ ना कुछ वॉल्यूम है। इस तरह वाटर जो है वो भी एक मैटर है। तो यहाँ पर परफ्यूम को चाहे आप मान लो कि वो एयर के फॉर्म में हो या फिर वाटर के फॉर्म में हो, तो इसका मतलब कि उसके पास कुछ ना कुछ वॉल्यूम ज़रूर है। वही रही बात मास की, तो देखो हमें किसी चीज़ की खुशबू क्यों आती है? जैसे ही खाना जो है आपके आसपास में अगर बन रहा होता है तो आपको उसकी खुशबू आती है, या फिर कोई परफ्यूम मारा रहता है तो उसकी भी जो है खुशबू आपको आती है। तो ये खुशबू क्यों आती है? तो इसका रीज़न ये होता है कि जो खाने में जो पार्टिकल्स होते हैं या फिर जो परफ्यूम के पार्टिकल्स होते हैं वो हवा के थ्रू जो है आपके नाक तक पहुंच जाते हैं और उसको आप स्मेल करते हो तो आपको उसकी खुशबू आती है। तो यहाँ तक आप समझ गए होंगे कि अगर क्वेश्चन में लिखा हुआ है डायरेक्ट स्मेल और पूछा जा रहा है क्या ये एक मैटर है या फिर नॉन मैटर, तो इसका आंसर आप करोगे नॉन मैटर, क्योंकि स्मेल तो हमारी एक एबिलिटी है, हमारी सूंघने की क्षमता है, जैसे हमारी सोचने की क्षमता होती है, ठीक है। तो इस तरह स्मेल भी एक एबिलिटी है। तो एबिलिटी है, इसका मतलब इसके पास कोई भी मास और कोई भी वॉल्यूम नहीं है। बट वही अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि smell of food, smell of flower, smell of perfume, और फिर आपसे पूछा जाए कि ये सब जो है क्या ये मैटर है या फिर नॉन मैटर है, तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा मैटर है, क्योंकि जस्ट हमने कुछ देर पहले देखा कि ये जो है कुछ ना कुछ जगह ऑक्यूपाई करते हैं, मीन्स इनके पास वॉल्यूम है। दूसरा ये हमने देखा था कि इनकी खुशबू हमारे नाक तक आ रही है, इसका मतलब कि इनके पार्टिकल्स हमारे नाक तक आ रहे हैं, तो इसका मतलब हुआ कि इनका जो है कुछ ना कुछ मास भी है। तो जब इनके पास वॉल्यूम भी है और मास भी है, मतलब कि ये एक मैटर है। तो यहाँ तक तो हमने सारी चीज़ों को समझ लिया। अब अगर आपसे जो है क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कोई चीज़ मैटर है या फिर नहीं है, तो आपको बस ये समझना है कि क्या उस चीज़ के पास मास और वॉल्यूम है, अगर है तो वो मैटर है, अगर नहीं है तो वो नॉन मैटर है। ठीक है, तो ये सिंपल सा आपने समझ लिया। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक को। अब यहाँ बताया गया है कि जो पुराने वक्त के फिलोसोफर्स थे, फिलोसोफर्स का मतलब होता है कि ऐसे व्यक्ति जो कि किसी एक चीज़ पर जो है फोकस्ड होते हैं, उसके बारे में जो है जानने की कोशिश करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जो मैटर है ना, ये बना है फाइव बेसिक एलिमेंट से, जिसको हिंदी में बोलते हैं पंच तत्व। और वो कौन कौन से हैं, तो air, earth, fire, sky and water. तो इनका कहने का क्या मतलब था कि जो भी लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो सब जो है इन्हीं फाइव एलिमेंट्स से बनी है। हो सकता है कुछ चीज़ें जो है सारी फाइव एलिमेंट्स को मिलाकर बनी हो, तो कुछ चीज़ें एक, दो या तीन एलिमेंट्स को मिलाकर के बनी हो। तो उनका ये जो है मानना था पहले के वक्त के लोगों का। इसके साथ जो एंशिएंट ग्रीक फिलोसोफर्स थे, ठीक है, उन लोगों का भी जो है कुछ ऐसा ही मतलब मानना था, मतलब वो भी कुछ इंडियन फिलोसोफर्स की तरह जो है मानते थे। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि आखिर एलिमेंट क्या है। तो देखो, जो भी चीज़ जो कि सिर्फ एक तरीके के एटम को मिला करके बनी है, उससे हम लोग बोलते हैं एलिमेंट। जैसे कि कार्बन, तो जो कार्बन है वो सिर्फ कार्बन के एटम से बना है। ऑक्सीजन वो जो है सिर्फ ऑक्सीजन के एटम से बना है। हाइड्रोजन वो जो है सिर्फ हाइड्रोजन के एटम से बना है। तो ये तीनों चीज़ क्या है, तो एलिमेंट है। वही अगर मैं बात करूँ कार्बन डाइऑक्साइड की, तो कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन का भी एटम है और ऑक्सीजन का भी एटम है। इसका मतलब हुआ कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो दो अलग-अलग तरह के एटम्स को मिलाकर के बना है। तो इसका सिंपल सा मतलब है कि कार्बन डाइऑक्साइड एलिमेंट नहीं है। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा एलिमेंट के बारे में समझ लिया। अब इसके बारे में आगे आने वाले चैप्टर्स में हम लोग और डिटेल में समझेंगे। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो मॉडर्न डे साइंटिस्ट हैं उन्होंने जो मैटर जो है इसको दो तरीके से क्लासीफाई किया है। पहला है फिजिकल प्रॉपर्टी के ऊपर और दूसरा है केमिकल नेचर। अब यहाँ पे जानते हैं कि आखिर फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है। देखो, फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि किसी चीज़ के बारे में जानना कि आखिर वो चीज़ कैसा है, लाइक क्या वो सॉफ्ट है या फिर हार्ड है, उसको गर्म करने पे क्या होगा, मीन्स कुछ भी करो उसके साथ लेकिन उसके केमिकल कॉम्पोजिशन में चेंज नहीं आना चाहिए। केमिकल कॉम्पोजिशन मतलब क्या होता है कि आखिर वो चीज़ जिस चीज़ से बना है उसमें चेंज नहीं आना चाहिए। जैसे कि एग्जांपल देखो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो है ऑक्सीजन के एटम से बना है। दूसरा देखो वाटर, वाटर किससे बना है? तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एटम से बना है। तो यहाँ पर जो वाटर है ना उसे जो करना करो, उसको गर्म करो या कुछ भी करो, ठीक है, उसको देखो कि वो कैसा है, बट उसका जो केमिकल कॉम्पोजिशन है, मतलब जिस चीज़ से वो बना हुआ है जो कि है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, उसमें कोई भी चेंज नहीं आना चाहिए। जैसे कि हम लोग देखो, हम लोग पानी को गर्म करते हैं तो वो भाप बन जाता है। तो जब वो भाप बनता है ना तो जो वाटर वेपर होता है उसका भी केमिकल कॉम्पोजिशन सेम ही रहता है जो कि वाटर का है, मीन्स एच टू ओ। जब पानी आइस बन जाता है तब भी उसका केमिकल कॉम्पोजिशन जो है वो एच टू ओ ही रहता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, इसका फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को देख रहे हैं कि जो पानी है उसको इतना डिग्री गर्म करने में भाप बन जा रहा है या फिर इतना डिग्री ठंडा करने पे वो जो है आइस बन जा रहा है। तो यहाँ पर जो है हम लोग वाटर के बारे में जान रहे हैं कि वो कैसा है बिना उसके केमिकल कॉम्पोजिशन में कोई चेंज किए। वो पहले भी एच टू ओ ही था, वाटर ही था, अब भी वो वाटर ही है, मीन्स एच टू ओ ही है उसका केमिकल कॉम्पोजिशन। तो ये हो गया फिजिकल प्रॉपर्टी। तो सिंपली आप समझ सकते हो कि फिजिकल प्रॉपर्टी मतलब कि किसी चीज़ के बारे में जानना बिना उसके केमिकल कॉम्पोजिशन में कोई चेंज लाए। वही अब अगर देखा जाए केमिकल नेचर को, तो इसका मतलब हुआ कि किसी चीज़ के बारे में जानना उसको जो है केमिकली रिएक्ट करा करके, मतलब सिंपल से हुआ कि उसका जो केमिकल कॉम्पोजिशन होता है उसमें कुछ चेंजेस ला करके। जैसे वाटर हो गया एच टू ओ, उसको किसी चीज़ के साथ रिएक्ट करवाया जाएगा तो हो सकता है कि बाद में वो कुछ और ही फॉर्म कर दे, मीन जो कि वाटर ना हो उससे थोड़ा अलग चीज़ फॉर्म कर दे। तो यहाँ पर देख सकते हो वाटर जो है जिसका केमिकल कॉम्पोजिशन है एच टू ओ, ये जो है किसी चीज़ को रिएक्ट कराने के बाद जो है वो कुछ नया ही फॉर्म कर दे रहा है। तो यहाँ पे केमिकल कॉम्पोजिशन ही चेंज हो जा रहा है। तो ये हो गया आपका केमिकल नेचर। तो यहाँ पर इस चैप्टर में हम लोग को जो है केमिकल नेचर के बारे में नहीं पढ़ना है, सिर्फ हमें यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में जो है पढ़ना है। अब यहाँ पे टॉपिक आता है फिजिकल नेचर ऑफ मैटर। इसमें बताया गया है कि बहुत वक्त तक जो है दो स्कूल का अलग-अलग मानना था मैटर को लेकर के। एक जो स्कूल है वो मानता था कि जो मैटर है वो कंटिन्यूअस है। कंटिन्यूअस का मतलब कि एक वुड के ब्लॉक की तरह, जैसा फोटो में आप देख सकते हो। वही दूसरा जो स्कूल है वो मानता था कि जो मैटर है वो पर्टिकुलेट है, मतलब कि उसके अंदर पार्टिकल्स हैं। तो अब हम लोग देखते हैं आखिर कि जो मैटर है वो पर्टिकुलेट है, मीन्स क्या वो पार्टिकल से मिलकर बना है या फिर वो एक कंटिन्यूअस है, मतलब एक वुड के ब्लॉक की तरह है। तो यहाँ पर हमें जो एक एक्टिविटी दिया गया है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमें कहा गया है कि हमें कोई एक ऐसा बर्तन लेना है जिसका कैपेसिटी लगभग सौ एम एल हो, थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा होता है तो चलेगा। फिर कहा गया है कि उसके अंदर जो है आधा जो है पानी डाल दीजिए, जैसा कि मैंने यहाँ पे डाला हुआ है। उसके बाद जो है कहा गया है कि जो वाटर लेवल है ना उसको आप जो है मार्क कर दीजिए, मतलब एक मार्कर से लेकर के जहाँ तक पानी आपने डाला हुआ है उतना दूर तक जो है आपको बोला गया है मार्क कर देने के लिए। तो मैं भी यहाँ पर इसको मार्क कर देता हूँ। इसको थोड़ा सही से मार्क करना होगा, एक सेकेंड, इसको मैं यहाँ पर मार्क कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। जैसे यहाँ पे इसको मार्क कर देंगे ना, उसके बाद आपके घर में चाहे चीनी हो या फिर नमक, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जो है नमक का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है। आप भी चाहें दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, फ़र्क नहीं पड़ने वाला कोई भी। तो यहाँ पे अब कहा गया है कि हमें जो है थोड़ा सा चीनी या फिर नमक ले लेना है। मैं यहाँ पे नमक ले ले रहा हूँ। फिर बोला गया कि उस नमक को जो है इसके अंदर डाल करके इसको घुलाना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं नमक को लेकर के इसमें डाल देता हूँ।
तो यहाँ पर मैं जो है लगभग एक चम्मच जो है नमक ले लेता हूँ और इसको इसमें घुला देता हूँ। इसको मैं जो है चम्मच से ही जो है घुला देता हूँ, ठीक है। आप भी चाहें तो घुला सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा फास्ट कर दिया इस वीडियो को, ठीक है, ताकि जल्दी घुल जाए, आपका जो टाइम है ये वेस्ट ना हो। तो इसको घुलाने में थोड़ा सा वक्त लगा, लेकिन हाँ ये घुल रहा था। जब ये घुल गया, ठीक है, उसके बाद जो है थोड़ा देर के लिए मैंने इसको छोड़ दिया ताकि जो भी नमक जो है ना उसके पार्टिकल्स आप कह सकते हो वो जो है सही से जो है पानी में घुल जाए। और चम्मच जो है उसमें भी एक दो बूंद जो भी पानी थे उसको भी मैंने इसके अंदर जो है डाल दिया वापस से, जिससे आप ये ना सोचो कि जो है चम्मच से पानी थोड़ा सा बाहर निकल के चला गया और इसका पानी कम हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नमक जो है पूरी तरीके से घुल चुका है, लेकिन आप देखो जो इसका मैंने मार्क किया था लाइन, उसमें से एकदम हल्का भी पानी ही नहीं बढ़ा है। इसका मतलब क्या हुआ, क्वेश्चन यहाँ पे क्या आ रहा है कि आखिर जो नमक है वो गया तो गया कहाँ, पानी जो है इसका भी लेवल नहीं बढ़ा और नमक आखिर गया तो गया कहाँ। तो इस चीज़ को समझाने के लिए हमें पानी को और नमक को जो है पर्टिकुलेट मानना होगा, मतलब कि वो पार्टिकल से बने हैं। अगर हम लोग उसको कंटिन्यूस मानते हैं, अगर वो कंटिन्यूस होते तो वो पानी जो है और नमक जो है वो एक दूसरे में कभी घुलता ही नहीं। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं कि घुल भी गया और जो उसका लेवल है वो भी इंक्रीज़ नहीं हुआ। तो यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि जो मैटर है ये पार्टिकल से मिलकर बना हुआ है। जैसे कि हमने यहाँ पर दो मैटर को लिया जो कि है वाटर एंड सेल्ट, और देखा कि ये जो है पार्टिकल से मिलकर बने हुए हैं। और दूसरा चीज़ हमें ये पता चलता है कि जो मैटर है उनके पार्टिकल्स के बीच में स्पेस होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस। जैसे कि हमने इस एक्टिविटी में देखा कि जो सेल्ट के पार्टिकल्स हैं ये वाटर के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस है, जिसको हम लोग इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बोलते हैं, उसमें चले गए। अब यहाँ पर एक चीज़ देखो, कुछ ऐसे मैटर होते हैं जिनके अंदर जो है पार्टिकल्स के बीच में स्पेस बहुत कम होता है, तो कुछ ऐसे मैटर होते हैं जिनके पार्टिकल्स के बीच में स्पेस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग आगे देखेंगे। वैसे अभी हमको इतना पता चल गया कि जो मैटर है ये पार्टिकल से मिलकर बना है और जो पार्टिकल्स होते हैं मैटर के उनके बीच में जो है स्पेस होता है। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आता है इसमें कहा गया है कि आखिर जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं वो कितने छोटे होते हैं। और इस चीज़ को समझाने के लिए जो हमें एक एक्टिविटी दिया गया है, तो हम लोग जो है सबसे पहले उस एक्टिविटी को देख करके समझते हैं कि आखिर कितने छोटे होते हैं मैटर के पार्टिकल्स। तो यहाँ पर ग्लास में जो है मैंने पानी भर लिया है, सभी में आप देख सकते हो। उसके बाद जो है बोला गया है पोटेशियम परमैंगनेट यूज़ करने के लिए, बट मेरे पास वो नहीं था, तो जो वो कलर आता है ना पैकेट में, ठीक है, उसको मैंने यूज़ कर लिया यहाँ पर। आप भी कर सकते हो, दोनों में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। यहाँ पर जो है पहले ग्लास में पानी जो था उसे मैंने सही से उसको मिक्स कर दिया। अब आपको क्या करना है, जब सही से वो मिक्स हो जाए, मतलब जो कलर जो है, ठीक है, वो जब सही से मिक्स हो जाए, तब जो है वो जो ग्लास में जो पानी है उसका थोड़ा सा हिस्सा, जैसे आप देख सकते हो पहले ग्लास में उसका थोड़ा सा हिस्सा सेकंड ग्लास में आप डाल दो। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले ग्लास में जो पूरा पानी था उसके थोड़े से हिस्से ने सेकंड ग्लास के पूरे पानी को कलर कर दिया, फिर सेकंड ग्लास के पूरे पानी के थोड़े से हिस्से ने थर्ड ग्लास के पूरे पानी को कलर कर दिया, फिर इसी तरह थर्ड ग्लास के जो पूरे पानी के थोड़े से हिस्से ने फोर्थ वाले को पूरा कलर कर दिया, फिर फोर्थ वाले के भी थोड़े से हिस्से ने फिफ्थ वाले को कलर किया, बट इतना कम कि लगभग वो मतलब समझ भी नहीं आ रहा है कि वो कलर्ड है।
तो इससे हमें यहाँ पे दो चीज़ पता चलता है। पहला ये कि जो मैंने कलर इस्तेमाल किया था, जो कि पहले पाउडर के फॉर्म में था, ठीक है, उसमें कितना ज़्यादा पार्टिकल्स थे कि उसने जो है सबको, उसके थोड़े से हिस्से ने जो है सेकंड वाले के पूरा जो है कलर कर दिया, फिर उसका भी थोड़े से हिस्से ने थर्ड, एक तरह आप देख सकते हो कि थोड़े थोड़े हिस्से ने भी जो है सबको थोड़ा थोड़ा कलर कर दिया। लेकिन फिफ्थ जो है ग्लास पहुँचते पहुँचते लगभग वो नौ के बराबर हो गया, मतलब वो कलर नहीं कर पाया। तो यहाँ पर हमें दो चीज़ पता चलता है। पहला ये कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं, और दूसरा चीज़ ये कि यहाँ पर आप देखो जो वो कलर जो कि पाउडर के फॉर्म में था उसको मैंने पहले ग्लास में डाला, वो पूरे में मिल गया, पूरा पानी जो था वो कलर हो गया। फिर जो पूरा पानी था उसके थोड़ा सा हिस्सा को मैंने सेकंड ग्लास में डाला, तो सेकंड ग्लास में जब वो थोड़ा सा पानी का हिस्सा गया तो आप देख सकते हो उसमें जो भी कलर के पार्टिकल्स थे वो और ज़्यादा छोटे होते गए। उसके बाद उन्होंने जो सेकंड ग्लास में पूरा पानी था उसको भी जो है कलर कर दिया। फिर मैंने सेकंड ग्लास के पूरे पानी का थोड़ा सा हिस्सा जो है जैसे ही थर्ड ग्लास में डाला, तो यहाँ पे जो थर्ड ग्लास है, ठीक है, उसमें जैसे ही वो पानी गया तो उस पानी में जो भी कलर के पार्टिकल्स थे वो और ज़्यादा छोटे होते गए और उनने थर्ड ग्लास के पूरे पानी को कलर कर दिया। और इसी तरह थर्ड ग्लास के पूरे पानी के थोड़े से हिस्से ने जो है फोर्थ ग्लास का जो पूरा पानी था उसको भी कलर कर दिया। लेकिन फोर्थ ग्लास का पूरा पानी का जो थोड़ा सा हिस्सा था वो फिफ्थ को जो है सही से कलर नहीं कर पाया, एकदम आप कह सकते हो। और ऐसा इसलिए हुआ कि देखो यहाँ पर जो कलर जो था वो और छोटे छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड होते गया, जैसे ही वो सेकंड से थर्ड गया, थर्ड से फोर्थ ग्लास में गया। लेकिन फोर्थ क्लास से फिफ्थ क्लास में जाने के बाद जो है वो अपने आप को और छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड नहीं कर पाया। तो यहाँ पर हमें सेकंड चीज़ ये पता चलता है कि जो मैटर जो है वो अपने आप को और छोटे छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड करता जाता है, बट एक ऐसा भी वक्त आता है, एक ऐसा स्टेज आता है कि वो और अपने आप को डिवाइड नहीं कर पाता। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पहले ग्लास में थोड़ा सा पानी था, उसमें हमने थोड़ा सा जो है कलर डाला, ठीक है, तो यहाँ पर कलर क्या हुआ तो वो जो है छोटे छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड हुआ और पूरा मिक्स हो गया अंदर। अब मैंने क्या किया कि वो जो पहले ग्लास में पानी था उसको जो है उसका थोड़ा सा पानी निकाल करके मैंने डाल दिया सेकेंड ग्लास में। तो उस थोड़े से पानी में जो कलर था वो जैसे ही सेकेंड ग्लास के पानी में गया तो वो और ज़्यादा जो है डिवाइड हुआ छोटे पार्टिकल्स में और वो जो है सेकेंड ग्लास में पूरा फैल गया। तो इससे आप एक चीज़ देख सकते हो कि जैसे ही वो डिवाइड हुआ और तो यहाँ पे कलर का जो आप रंग देख सकते हो थोड़ा लाइट हो गया। फिर ऐसे ही थर्ड ग्लास में किए तो वो जो कलर था और डिवाइड हुआ और इससे हुआ ये कि रंग उसका और कम हो गया, मीन्स लाइट हो गया और ज़्यादा। इस तरह फोर्थ में गया तो और डिवाइड हुआ और ज़्यादा लाइट हो गया, लेकिन फाइव में जाते जाते जो कलर था वो और ज़्यादा छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड नहीं हो पाया। तो इससे आप देख सकते हो कि जो कलर है वो लास्ट ग्लास में एकदम बिल्कुल ही न के बराबर है। तो पहला चीज़ क्या पता चला कि मैटर जो है वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना है। दूसरा ये हमें पता चला कि जो मैटर है वो अपने आप को और छोटे छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड करता जाता है, बट एक वक्त ऐसा आता है कि वो अपने आप को और डिवाइड नहीं कर पाता। तो ये जो है हमने इस पूरे एक्सपेरिमेंट को देख के समझा। इसी चीज़ को यहाँ पे बोला गया है कि पोटेशियम परमैंगनेट का थोड़ा सा क्रिस्टल जो है पूरा एक हज़ार लीटर को जो है कलर कर सकता है। सेम जैसे कि हमने यहाँ पे कलर को इस्तेमाल किया जो कि पाउडर के फॉर्म में था, वो भी जो है एक हज़ार लीटर तक वाटर को कलर कर सकता है। तो यहाँ पे हमने इस पूरे पॉइंट को समझ लिया, जो भी मैंने बताया उसी चीज़ को जो है यहाँ पर लिखा गया है, मैंने कुछ चीज़ों को अंडरलाइन भी कर दिया है। तो यहाँ पर ये जो टॉपिक है ये होता है ख़त्म।
अब यहाँ पे टॉपिक आता है characteristics of particles of matter. तो जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं उनके बारे में हम लोग और जानने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले नंबर पर बताया गया है कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में जो है स्पेस होता है। जैसा कि अभी हमने कुछ एक्टिविटीज़ में भी देखा कि जब हमने नमक को पानी में घुलाया तो जो पानी के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस है ना, उसके अंदर जो नमक के पार्टिकल्स है वो चले जाते हैं। इधर हमने देखा कि जो कलर जो है जब हमने पानी में डाला तो जो कलर के पार्टिकल्स हैं वो पानी के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस है वहाँ पर चले जाते हैं। इसके अलावा जब हम लोग चाय या कॉफ़ी बनाते हैं तो जो दूध रहता है, ठीक है, उसमें जब हम लोग चीनी डालते हैं तो जो चीनी का पार्टिकल होता है वो दूध के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होता है वहाँ चला जाता है। अब इसके बाद सेकंड में बताया गया है कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यूसली मूव करते रहते हैं, मतलब कि लगातार जो है वो मूव करते रहते हैं। इसके लिए हमें जो है कुछ एक्टिविटी बताए गए हैं, उसको हम लोग पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक्टिविटी में बताया गया है कि हमें एक अगरबत्ती लेना है और क्लास के कॉर्नर पे चले जाना है। क्लास तो अभी होगी नहीं, तो आप जो है अपने रूम के ही जो है कॉर्नर पे चले जाइएगा। उसके बाद वहाँ पर जो है अगरबत्ती को जलाइएगा। जलने के बाद जो है आप उसे थोड़ी दूरी पे जाके खड़े हो जाइएगा, कुछ देर इंतजार कीजिएगा, आपको जो है उसकी स्मेल जो है आने लग जाएगी, मतलब थोड़े ही सेकंड्स बाद जो है आपको उसकी स्मेल आने लग जाएगी। तो आखिर ये क्यों हो रहा है? तो यहाँ पर आप देखो जो अगरबत्ती के जो गैस पार्टिकल्स निकल रहे हैं, उसको जलाने के बाद जो गैस पार्टिकल्स निकल रहे हैं, देखो ये मूव करते रह रहा है, लगातार जो है मूव कर रहा है, यहाँ से वहाँ जो है मूव करते रह रहा है ये। तो इससे क्या पता चल रहा है हमें कि जो ये पार्टिकल्स हैं, गैस पार्टिकल्स जो हैं जो कि अगरबत्ती में से निकल रहे हैं, ये वहाँ यहाँ वहाँ जो है मूव कर रहे हैं। तो इससे ये प्रूफ होता है कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यूसली जो है मूव करते रहते हैं। अब अगर मैटर के हम लोग दो अदर जो स्टेट्स हैं जो कि है सॉलिड और लिक्विड, अगर उनकी भी बात करें तो जो लिक्विड के पार्टिकल्स होते हैं वो गैस के पार्टिकल्स से थोड़ा धीरे मूव करते हैं। वही जो सॉलिड के पार्टिकल्स होते हैं वो गैस के पार्टिकल्स और लिक्विड के पार्टिकल्स से भी धीरे, मतलब सबसे स्लो जो है वो मूव करते हैं। बट इतना ध्यान रखना है, मूव सब करते हैं, बस अंतर ये रहता है कि गैसेस के पार्टिकल्स बहुत फास्ट मूव करते हैं, लिक्विड के थोड़े से स्लो और सॉलिड के सबसे स्लो मूव करते हैं। तो इसको हमने समझ लिया। अब हम लोग देखते हैं सेकेंड एक्टिविटी को। तो यहाँ पे हम लोग जो है दो ग्लास पानी लेने वाले हैं। पहले ग्लास में हम लोग डालने वाले हैं इंक और दूसरे ग्लास में हम लोग डालने वाले हैं हनी। यहाँ पर आपको चाहे रेड हो या फिर ब्लू इंक हो चलेगा, मेरे पास ब्लू इंक था तो मैंने यहाँ पे ब्लू इंक डाल दिया। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही मैंने इंक डाला तो इंक के जो पार्टिकल्स हैं ये आपको मूव करते हुए दिख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर जो सेकंड ग्लास है उसके अंदर हनी डाल देता हूँ। तो देखो यहाँ पे जैसे ही मैंने हनी डाला, जो हनी के पार्टिकल्स हैं वो जा कर के नीचे सेटल डाउन हो गए। तो यहाँ पे अब आप ये कहोगे कि जस्ट हमने कुछ देर पहले देखा कि जो पार्टिकल्स होते हैं मैटर के वो मूव करते रहते हैं। तो जो इंक को अगर मैं देखता हूँ तो इंक के जो पार्टिकल्स हैं ये मूव करते हुए मुझे दिख रहे हैं, बट जो हनी के पार्टिकल्स है वो तो सेटल डाउन हो गए। तो देखो यहाँ पर बस अंतर इतना है कि इंक के पार्टिकल्स जो है वो हमें मूव करते हुए दिख जा रहे हैं, हम लोग उसको नोटिस कर पा रहे हैं। हनी के जो पार्टिकल्स हैं वो जाके सेटल डाउन तो हो गए, बट वो जो है धीरे धीरे मूव कर रहे हैं। बट अंतर इतना है कि जो हनी के पार्टिकल्स है वो थोड़ा स्लो मूव कर रहे हैं, इसलिए जो हम लोग नोटिस नहीं कर पा रहे हैं। वही जो इंक के पार्टिकल्स है उनके मूवमेंट को जो हम लोग नोटिस कर पा रहे हैं। ठीक है, तो आपने इसको देख के समझ लिया। यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया है कि आखिर कितने घंटे या कितने दिन लगे इंक को जो है पूरा वाटर में फैलने पे। तो मैंने जो है इसको इसी तरह छोड़ दिया था, ठीक है ना। तो मुझे जो है लगभग तीस से पैंतीस मिनट के बाद जब मैंने देखा तो जो इंक है वो पूरा फैल गया था। यहाँ पर आप फोटो देख सकते हैं। अब यहाँ पर बच्चों के दिमाग में एक क्वेश्चन आ जाता है कि आखिर हनी के बारे में क्यों नहीं पूछा गया है कि हनी जो है कब तक पूरी तरीके से फैला, या फिर ये क्यों नहीं बताया गया है कि जब भी हम लोग हनी को डालते हैं तो वो डायरेक्टली पानी में एकदम नीचे जाकर क्यों बैठ जाता है। तो देखो यहाँ पर इस क्वेश्चन को इसलिए नहीं किया गया है क्योंकि ये जो है आपको आगे पढ़ना है, यहाँ पर आपको नहीं पढ़ना है और ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है। अब यहाँ पे कुछ बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं कि आखिर हनी के बारे में क्यों कुछ नहीं बताया गया है। जैसे कि हनी को जब मैंने डाला था तो वो सेटल डाउन कर गया, तो आखिर वो ऐसा क्यों किया। दूसरा क्वेश्चन ये कि आखिर यहाँ पर पूछा गया है कि इंक को स्प्रेड होने में कितना वक्त लगा, तो आखिर हनी के बारे में क्यों नहीं पूछा गया। तो देखो मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता सकता हूँ क्योंकि ये जो जानना है ना ये थोड़ा आपको नाइन्थ में ही जानना है इसके बारे में थोड़ा बहुत, लेकिन आगे के चैप्टर्स में जानना है और कुछ आगे के क्लासेस में भी जानना है, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चन है कि जो हनी है वो वाटर में सेटल डाउन क्यों हो जाता है, तो इसका आंसर ये है कि ये जो होता है ये डेंसिटी की वजह से होता है। देखो यहाँ पर जो हनी है उसका डेंसिटी वाटर से ज़्यादा है। इसको मैं एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे मान लेते हैं दो रूम है जिनका शेप पूरा सेम है, उनका एरिया सब सेम है, ठीक है, दोनों मान लो एकदम सेम टू सेम रूम है। अब एक रूम में चार आदमी, एक रूम में पाँच आदमी है, तो यहाँ पर किसका डेंसिटी ज़्यादा है, तो देखो एक में चार एक में पाँच है, तो जिसमें पाँच है उसका डेंसिटी ज़्यादा है। इसी तरह आप समझ लो कि जो वाटर है और जो हनी है, तो हनी का डेंसिटी वाटर से ज़्यादा है, और इसी वजह से जैसे ही हम लोग हनी को वाटर में डालते हैं तो वो नीचे जाके सेटल डाउन हो जाता है। तो ये तो हो गया आपका पहला क्वेश्चन का आंसर। अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि अगर हनी जो है वो पूरा स्प्रेड होता है वाटर में तो कितना वक्त लगता है। तो देखो यहाँ पर जो हनी है ना ये स्प्रेड जो है मतलब वाटर में सही से नहीं हो पाता है, और या फिर मैं कहूँ कि अगर आप इसको घुलाओगे नहीं ना जब तक, तब तक वो सही से स्प्रेड नहीं हो पाता है और बहुत ज़्यादा वक्त भी लग जाता है, मतलब थोड़ा बहुत ही स्प्रेड होगा, ठीक है। तो आप इसको इतना समझ लो कि वो सही से स्प्रेड नहीं हो जाता है अगर उसको आप ना ना घुलाओ तो। तो ये तो हो गया आपका इन दोनों के बारे में। तो मैं आशा करूँगा कि आपका जो भी कन्फ्यूज़न होगा वो भी क्लियर हो गया होगा। तो इस एक्टिविटी से भी हमने ये देख लिया कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यूसली मूव करते रहते हैं। इस एक्टिविटी में कहा गया कि हमें जो है दो ग्लास लेना है, एक में गर्म पानी रखना है, एक में ठंडा। गर्म को मैंने हॉट से मार्क कर दिया और ठंडे को कोल्ड से। अब जो है आपको पोटेशियम परमैंगनेट या फिर कॉपर सल्फेट लेना है। अगर दोनों ही नहीं है तो आप कलर ले सकते हैं। मैंने जो है यहाँ पर कलर को लिया है और दोनों को एक साथ डाल दिया। और आप देख सकते हो कि जो हॉट वाटर है, मीन्स गर्म पानी जो है, उसके अंदर कितना तेज़ी में जो है ये कलर जो है पूरा स्प्रेड होने लग गया। वही वही कोल्ड वाटर में आप देखो कितना स्लोली स्लोली ये जो है स्प्रेड हो रहा है। मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देता हूँ जिससे कि आप जो है ये देख पाएँ कि आखिर कुछ वक्त बाद क्या होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो हॉट वाटर है इसके अंदर जो कलर के पार्टिकल्स है वो पूरा स्प्रेड हो चुके हैं, या फिर आप कहो कि मिक्स हो चुके हैं। वही जो कोल्ड वाटर इसमें देखो ये अब भी जो है धीरे धीरे जो है मतलब मिक्स हो ही रहा है। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा पास से दिखा देता हूँ। देखिए हॉट वाटर में कलर के पार्टिकल मिक्स हो चुके हैं, बट कोल्ड वाटर को आप देख सकते हैं इसमें अभी ठीक से नहीं हुए हैं। हॉट वाटर देखिए और ये देखिए कोल्ड वाटर। तो यहाँ पर ऐसा क्यों होता है, क्यों हॉट वाटर में जो पार्टिकल्स है वो बहुत तेज़ी में मिक्स कर गए हैं, बट कोल्ड वाटर जो है इसके अंदर आप देख सकते हो अब भी जो है सही से मिक्स नहीं किया है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, तो आइए इसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमें जो है इन तीनों एक्टिविटीज़ से क्या बताया गया। तो हमें यहाँ पर बताया गया कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यूसली मूव करते रहते हैं और इसको हम लोग बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी।
मतलब कि अगर किसी चीज़ का जो पार्टिकल है वो तेज़ी में मूव कर रहा है तो हम लोग क्या बोलते हैं कि इस पार्टिकल का जो काइनेटिक एनर्जी है ये ज़्यादा है। वही अगर किसी चीज़ का पार्टिकल जो है जो कि स्लो मूव कर रहा है तो हम लोग बोलते हैं कि इस पार्टिकल का जो काइनेटिक एनर्जी है ये कम है। वही नीचे बताया गया है कि जब हम लोग टेम्परेचर किसी चीज़ का बढ़ाते हैं तो उसके जो पार्टिकल्स हैं वो तेज़ी में मूव करने लग जाते हैं। जैसे कि मैंने पानी को गर्म करना शुरू किया तो पानी के पार्टिकल्स जो हैं वो तेज़ी में मूव करना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है तो जो काइनेटिक एनर्जी होता है पार्टिकल्स का वो भी बढ़ जाता है। काइनेटिक एनर्जी पार्टिकल्स का बढ़ने का मतलब क्या हुआ कि पार्टिकल्स तेज़ी में मूव कर रहे हैं। एक चीज़ ध्यान देना आप, जो काइनेटिक एनर्जी के बारे में जितना मैंने बताया इसको एकदम अच्छे से याद ही कर लेना, क्योंकि ये सिर्फ इस चैप्टर में काम नहीं आने वाला, बल्कि आगे भी कुछ ऐसे चैप्टर हैं जिसके अंदर जो ये काम आने वाला है। सो हाँ, याद ज़रूर कर लेना। अब आगे इसमें बताया गया है कि हमने जो भी तीन एक्टिविटीज़ देखी ठीक है, उसके अंदर हमें पता चला कि जो पार्टिकल्स हैं ये इंटरमिक्स कर जा रहे हैं एक दूसरे में। जैसा कि हमने देखा कि जो अगरबत्ती का धुआँ था वो एयर में जो है इंटरमिक्स कर गया, वही हमने देखा कि इंक जो है वो वाटर में जो है इंटरमिक्स कर गया। इसके साथ और भी कुछ एग्जाम्पल्स देखें। तो अगर मैं सिंपली कहूँ तो जब किसी एक मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो दूसरे मैटर के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होता है वहाँ पर चले जाते हैं, उसको हम बोलते हैं इंटरमिक्सिंग। जैसे देखो इंक के जो पार्टिकल्स थे वो वाटर के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस था वहाँ पर वो चले गए, तो इसे हमने क्या कहा, इंटरमिक्सिंग। इस तरह और भी बहुत सारे जो इसके एग्जाम्पल्स होते हैं। अब यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है जो कि है डिफ्यूज़न। इसमें कहा गया है कि जब दो अलग-अलग टाइप्स ऑफ मैटर मीन्स अलग-अलग तरह के मैटर्स के जो पार्टिकल्स होते हैं जो अपने आप ही एक दूसरे से इंटरमिक्स कर जाते हैं उसे हम डिफ्यूज़न कहते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर बात की जा रही है टाइप्स ऑफ मैटर की, न कि स्टेट्स ऑफ मैटर। देखो स्टेट्स ऑफ मैटर में हो जाता है सॉलिड, लिक्विड और गैस, लेकिन टाइप्स ऑफ मैटर इससे थोड़ा अलग है। जैसे देखिए अगर एक जगह दूध और एक जगह पानी है तो दोनों का स्टेट क्या है, दोनों ही लिक्विड है, बट इनका टाइप अलग अलग है। एक दूध है तो एक पानी है, दोनों ही एक दूसरे से अलग है। तो ये आपका क्लियर हो गया होगा। वापस से मैं डिफ्यूज़न के बारे में बता देता हूँ। जब दो अलग अलग टाइप्स ऑफ मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो खुद ब खुद जो है इंटरमिक्स कर जाते हैं तब हम उसे क्या कहते हैं, डिफ्यूज़न। जैसे पानी में इंक डालना, ठीक है, या फिर एयर में जो है परफ्यूम छिड़कना, तो ये सब क्या है, तो ये सब डिफ्यूज़न है। अब मैं ऐसे एग्जांपल देता हूँ जहाँ पर डिफ्यूज़न नहीं होते हैं। जैसे मैं आपको बोलता हूँ कि एक पेन है और एक बुक है, मैंने पेन और बुक को जो है एक साथ रख दिया, तो क्या उन दोनों के पार्टिकल्स एक दूसरे में इंटरमिक्स होंगे? तो नहीं होंगे। जैसा हम देखते हैं इंटरमिक्स नहीं होते हैं, तो ये डिफ्यूज़न नहीं हुआ। तो यहाँ तक जो है मैंने डिफ्यूज़न के बारे में आपको पूरा डिटेल में बता दिया है और इस तरीके से आपका डिफ्यूज़न के बारे में जो है पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जब किसी चीज़ को गर्म किया जाता है तो जो डिफ्यूज़न होता है ना वो और ज़्यादा तेज़ हो जाता है, जैसा कि हमने जस्ट एक्टिविटी में देखा था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो गर्म पानी है, मतलब जिस पानी को गर्म किया गया है, ठीक है, उसमें देखिए डिफ्यूज़न कितना तेज़ी में हो रहा है, वही ठंडे पानी में डिफ्यूज़न जो है उतना तेज़ी में नहीं हो पा रहा है। तो यही चीज़ है कि यहाँ बताया गया है कि जब किसी चीज़ को गर्म किया जाता है तो डिफ्यूज़न जो है एकदम तेज़ी में होने लग जाता है।
अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि आखिर किसी चीज़ को गर्म करने पे उसका डिफ्यूज़न कैसे बढ़ जाता है। तो देखिए अभी हमने जस्ट देखा था कि अगर किसी चीज़ का टेम्परेचर हम बढ़ाते हैं, जैसे कि पानी का टेम्परेचर हमने बढ़ाया, मतलब कि उसको हमने गर्म किया, तो जो उसके पार्टिकल्स होते हैं वो तेज़ी में मूव करने लग जाते हैं, जिसको हम लोग ये भी कहते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी है पार्टिकल्स का वो इंक्रीज़ हो गया है। सिंपली कहो तो पार्टिकल्स जो है वो तेज़ी में मूव कर रहे हैं। तो जब हम लोग पानी को गर्म करते हैं तो उसके पार्टिकल्स जो है वो और तेज़ी में मूव करने लग जाते हैं। जैसे कि मान लो कि जो मेरे पास पानी है, मैंने उसको गर्म किया, तो जैसे ही मैंने उसको गर्म किया तो जो पानी के पार्टिकल्स हैं वो पहले से तेज़ी में मूव करने लग गए, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ गया और टेम्परेचर बढ़ने पे क्या होता है तो पार्टिकल्स और तेज़ी में मूव करने लग जाते हैं। तो यहाँ पे जो पार्टिकल्स तेज़ी में मूव करने लग गए, अब इसके अंदर अगर मैं इंक डालता हूँ या फिर कोई ऐसी चीज़ डालता हूँ जो उसके अंदर डिफ्यूज़ हो जाए, ठीक है, तो होगा इससे ये कि मान लो मैं इंक को डालता हूँ वाटर में, तो देखो वाटर के पार्टिकल्स जो हैं वो पहले से बहुत तेज़ हैं। तो इससे होगा यहाँ पर कि जैसे ही मैं इंक को डालूंगा तो इंक के जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत तेज़ी में जो है, मतलब जो वाटर के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस है वहाँ पर जाने लग जाएंगे, मतलब तेज़ी में मिक्स होने लग जाएंगे। और मिक्स क्यों हो रहे हैं तेज़ी में? क्योंकि वाटर के पार्टिकल्स जो है वो बहुत तेज़ी में मूव कर रहे हैं। इस वजह से जो इंक के पार्टिकल्स है और वाटर के पार्टिकल्स है वो एक दूसरे में तेज़ी में जो है मिक्स हो पा रहे हैं, इसलिए यहाँ पर जो डिफ्यूज़न है वो इतना तेज़ी में हो पा रहा है। तो मैं आशा करूँगा आपको ये भी पता चल गया कि आखिर किसी चीज़ को गर्म करने पे डिफ्यूज़न क्यों तेज़ हो जाता है। तो ये टॉपिक भी होता है क्लियर। अब हम लोग देखते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक को। यहाँ पर अब थर्ड पॉइंट आता है जो कि है आपका particles of matter attract each other. यहाँ पे जो एक्टिविटीज़ दिए गए हैं वो मैं नहीं कर पाया था अभी, ठीक है, परफॉर्म, इसलिए मैं यहाँ पर जो आपको इसी में एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो यहाँ पर पहले इसका एक्टिविटी इसमें बोला गया है आपको एक गेम खेलने के लिए जिसमें आपको एक ह्यूमन चेन बनाना है। जो पहला ग्रुप होगा, ठीक है, वो बैक से, मतलब पीछे जो नहीं होता पीठ पे से जो है अपने हाथों को ले जाकर एकदम लॉक कर लेना है अपने आर्म से, लाइक जैसा कि फ़ोटो में बना हुआ है। दूसरा जो ग्रुप है वो सिर्फ हाथ को जो है होल्ड करेंगे, मतलब धीरे से उसको पकड़ेंगे। और जो तीसरा ग्रुप है वो जो है सिर्फ अपने उंगली के जो फिंगर टिप्स है उससे एक दूसरे को टच करके रखेंगे। तो पहले वाले जो है सीधे समझो तो बहुत ज़ोर से पकड़ के रखे हुए हैं, सेकंड वाले थोड़ा हल्का सा, और थर्ड वाले सिर्फ एक दूसरे को टच किए हुए हैं फिंगर से। अब जो फोर्थ ग्रुप है बच्चों का, वो जो फर्स्ट सेकंड और थर्ड ह्यूमन चेन बनाया गया ना, उनके तीनों के बीच में से जो है दौड़ेंगे और ट्राई करेंगे कि उसको तोड़ सकें। यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा ग्रुप का जो ह्यूमन चेन है उसको तोड़ना ईजीएस्ट है। तो ये बात है थर्ड वाले का, क्योंकि देखो थर्ड वाले में सबने बस एक दूसरे को टच करके रखा है फिंगर टिप से, तो कोई भी दौड़ के जाएगा आराम से वो टूट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि जितने भी बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको अगर हम पार्टिकल्स ऑफ मैटर मानते हैं जिन्होंने जो है ह्यूमन चेन बनाया हुआ है, लाइक पहला ग्रुप, दूसरा ग्रुप और तीसरा ग्रुप, तो इसमें से सबसे ज़्यादा मैक्सिमम फोर्स किसमें था? तो ये था पहला ग्रुप में, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि एकदम आर्म से जो है लॉक किया हुआ है। अब यहाँ पे सेकंड एक्टिविटी में कहा गया है कि आप जो एक आयरन नेल में से कांटे लीजिए, एक चौक का टुकड़ा लीजिए और एक रबड़ बैंड लीजिए। अब जो है इसके ऊपर हैमरिंग करके या फिर इसको काट करके या इसको स्ट्रेच करके देखिए, ठीक है, इन तीनों को। तो अगर मैं आयरन नेल को जो है हैमरिंग करता हूँ तो अगर बहुत ज़्यादा ज़ोर से मारता हूँ तो हो सकता है कि वो थोड़ा चपटा हो जाए, थोड़ा फ्लैट हो जाए। उसको कट करने की कोशिश करता हूँ तो बहुत ही मुश्किल होगा काटना मीन्स एकदम, और स्ट्रेच करने की कोशिश करता हूँ तो वो बिल्कुल स्ट्रेच नहीं होगा। वही चौक को देखा जाए तो चौक को अगर मैं हैमरिंग करता हूँ तो पूरा पाउडर बन जाएगा, कट करने की कोशिश करता हूँ तो वो कट भी हो जाएगा, स्ट्रेच करने की कोशिश करता हूँ तो स्ट्रेच वो नहीं हो पाएगा। रबर बैंड को देखिए, रबर बैंड को अगर मैं हैमरिंग करता हूँ तो अगर बहुत ज़ोर से मार दिया तो हो सकता है कि शायद वो टूट जाए, वैसे तो नहीं टूटेगा। फिर दूसरा अगर कट करने की कोशिश करता हूँ तो ईजिली कट हो जाएगा, स्ट्रेच करने की कोशिश करता हूँ तब भी ईजिली स्ट्रेच हो जाएगा। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि इन तीनों में हमने तीनों चीज़ ट्राई कर लिया, हैमरिंग, कटिंग एंड स्ट्रेचिंग। तो इन तीनों सब्सटेंस जो है ऊपर के, इनमें से सबसे ज़्यादा ग्रेटर फोर्स से किसके पार्टिकल्स एक साथ हैं? इसका सिंपल आंसर है आयरन नेल। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो आयरन के पार्टिकल्स होते हैं वो ग्रेटर फोर्स के साथ एक दूसरे के साथ रहते हैं। लेकिन अब यहाँ पे क्वेश्चन बच्चे पूछते हैं कि इसमें सबसे कम किसके पार्टिकल्स के बीच में फोर्स है। तो देखो अगर मैं चौक और रबड़ की बात करूँ तो इसमें देखो केस अप्लाई हो रहा है। जैसे कि अगर चौक के ऊपर मैं हैमरिंग करता हूँ तो चौक जो है पाउडर बन जाएगा, लेकिन वही मैं रबड़ के ऊपर जो रबड़ बैंड है उस पर हैमरिंग करता हूँ तो पाउडर नहीं बनेगा, मुश्किल से कहीं से टूटे। तो इस हिसाब से देखा जाए तो चौक जो है उसमें सबसे कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। बट अगर वही मैं स्ट्रेच करके देखता हूँ तो चौक स्ट्रेच नहीं होगा, लेकिन रबड़ बैंड स्ट्रेच हो जाएगा। तो यहाँ पर इस हिसाब से देखा जाए तो सबसे कम रबड़ बैंड का है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर केसेस की वजह से जो है थोड़ा आंसर अल्टर कर जा रहा है। तो सिंपली इसलिए यहाँ पर ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया कि सबसे कम किसका है, यहाँ पर डायरेक्टली पूछा गया है कि सबसे ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसके बीच में। ठीक है, तो आप इसको समझ गए। अब इसका अगले एक्टिविटी हमसे बोला जा रहा है कि आप जो एक बर्तन में पानी लीजिए और जो वाटर का सरफेस है उसको अपनी उंगली से काटने की कोशिश कीजिए। अब यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि क्या आप जो है वाटर का सरफेस जो है उसको काट पा रहे हैं उंगली से? तो यहाँ पर आंसर देखा जाए तो होगा हाँ, क्योंकि देखो जैसे ही पानी अगर हमने किसी बर्तन में रखा, हम अपने उंगली को अंदर ले जाते हैं तो उसका ऊपर सरफेस कट जाता है, तभी ना हमारा उंगली उसके अंदर जा पाता है। ठीक है, तो इसको मतलब हम लोग सरफेस काट पा रहे हैं। लेकिन जैसे ही अपने उंगली को बाहर निकालेंगे तो जो सरफेस जो है वाटर का वो पहले जैसा हो जाएगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो जब तक उंगली को हमने अंदर रख रहे हैं सरफेस के, तब तक जो है वो कटा हुआ रह रहा है। जैसे ही हम लोग अपना उंगली बाहर निकाल रहे हैं वापस से सरफेस नॉर्मल हो जा रहा है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आखिर ऐसा क्या रीज़न है कि जो वाटर जो है उसका सरफेस जो है हमेशा एक साथ रह रहा है। तो यहाँ पे इसका आंसर ये है कि जो वाटर के पार्टिकल्स हैं उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होने की वजह से जो वाटर का सरफेस है वो हमेशा एक साथ रह रहा है।
लेकिन हमें एक चीज़ यहाँ पर और पता चल रही है कि जैसे अपनी उंगली को हम लोग वाटर के अंदर डालते हैं तो उसका सरफेस कट हो जाता है, और जैसे हम लोग बाहर निकालते हैं तो वापस से सरफेस पहले जैसा हो जाता है। इसका मतलब ये है कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वाटर के पार्टिकल्स के बीच में वो थोड़ा कम है, क्योंकि जैसे ही अपना उंगली को हम लोग पानी के अंदर डालते हैं तो उसका सरफेस जो है वो कट हो जाता है ईजिली, लेकिन जैसे ही बाहर निकालते हैं तो जगह जो रहता है वापस जो है पानी आके ऑक्यूपाई कर लेती है। तो इन तीनों एक्टिविटीज़ से हम लोग ये समझ सकते हैं कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में एक फोर्स जो है वो लग रहा होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। और ये फोर्स जो है ये सारे पार्टिकल्स को जो है एक साथ रखता है। अब अगर हम बात करें कि जो मैटर के पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, उसकी स्ट्रेंथ की, तो ये जो उसकी स्ट्रेंथ होती है ये अलग-अलग तरह की जो मैटर होती है उनमें अलग-अलग होती है। जैसे कि हमने देखा कि जो आयरन नेल है और जो चौक है दोनों ही सॉलिड स्टेट में है, ठीक है, लेकिन दोनों का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हमने देखा कि आयरन नेल का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो ज़्यादा है। और अब अगर मैं कंपेयर करूँ स्टेट्स ऑफ मैटर जो कि है सॉलिड, लिक्विड और गैस, तो जनरली जितने भी सॉलिड्स होते हैं उनका सबसे ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, उससे कम होता है आपका लिक्विड में और सबसे कम होता है गैस में। तो यहाँ पे ये जो टॉपिक है ये भी होता है क्लियर। अब हम लोग देखते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक को। अब यहाँ पे टॉपिक आता है जो कि है स्टेट्स ऑफ मैटर। इसके अंदर बताया गया है कि हमारी आसपास में जितनी भी चीज़ें हैं वो मेनली थ्री स्टेट्स में पाई जाती हैं, जो कि है सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि जितने भी मैटर्स हैं वो सारे जो है पार्टिकल से मिलकर बने हैं, तो आखिर क्यों जो है ये अलग-अलग स्टेट्स में पाए जाते हैं, लाइक कोई होता है सॉलिड में, कोई लिक्विड में, कोई गैसेस में। तो यहाँ पे इसका रीज़न है कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं ना उनके कैरेक्टरिस्टिक में थोड़ा वेरिएशन होता है, उसके वजह से जो है अलग-अलग स्टेट्स हमको मैटर के देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि एग्जांपल देता हूँ छोटा सा, लाइक के जो पार्टिकल्स होते हैं गैसेस में बहुत दूर दूर पर होते हैं, वही जो लिक्विड में होते हैं वो थोड़े से पास होते हैं, और वही सॉलिड में बहुत ज़्यादा ही पास होते हैं। तो इससे होता ये कि इससे उनके शेप पर असर पड़ता है, उनके जो कॉम्प्रेसिबिलिटी हो गया, ठीक है, इन सब चीज़ों पे वॉल्यूम हो गया, उन सब चीज़ों पे असर पड़ता है। तो इस चीज़ को जो है हम लोग सॉलिड स्टेट को लेकर के समझते हैं। जैसे हमें हमें बोला गया है कि आप जो है पेंसिल ले लो, बुक ले लो और जो एक थ्रेड मीन्स एक धागा ले लो, उनका जो शेप है उसको नोट कर लो कि कितना उनका शेप है। उसके बाद कुछ देर बाद आप जाके वापस से चेक करो तो आपको पता चला है कि उनका शेप जो है एकदम पहले की तरह मीन्स डेफिनाइट है, निश्चित है, कोई चेंज नहीं आया हुआ है। तो यहाँ पर ये क्यों होता है? तो ये इसलिए होता है क्योंकि ये जो सॉलिड स्टेट वाले जो मैटर होते हैं ना, ठीक है, उनका जो पार्टिकल्स होता है वो बहुत ही पास पास होता है, बहुत ज़्यादा पास, इसलिए उनका शेप जो है एकदम डेफिनाइट रहता है, एकदम निश्चित, उसमें कोई चेंज नहीं आता। अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का एक क्वेश्चन आता है कि जो पेंसिल है वो एक सॉलिड है, इसका मतलब उसका शेप कैसा है, डेफिनाइट है, जिसको आप फिक्स्ड भी कह सकते हो, ठीक है। लेकिन वो कहते हैं कि जब वो जोर से पेंसिल को दबाते हैं, जब उसे फोर्स लगाते हैं तो वो टूट जाता है। तो जब वो टूट गया इसका मतलब क्या हुआ, तो उसका शेप जो है वो चेंज हो गया। बट अभी हमने जस्ट देखा तो उसका शेप कैसा होता है, तो डेफिनेट होता है।
तो यहाँ पर देखो क्या है ना, हम लोग जो पढ़ रहे हैं ये कौन सा है, तो नॉर्मल केस को लेकर पढ़ रहे हैं। अब आप जो है फोर्स लगा रहे हो वो अलग केस हो गया, लाइक आपने उस पर ज़बरदस्ती उस पर फोर्स लगा के उसको तोड़ दिया। लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि नॉर्मली जो सॉलिड स्टेट के मैटर होते हैं उनका शेप होता है डेफिनाइट। लेकिन चलो मैं आपके सेटिस्फेक्शन के लिए मान भी लेता हूँ कि आपने जो है फोर्स लगा करके पेंसिल को तोड़ दिया। अब जो उसके टूटे हुए दो हिस्से हैं ना, उसको आप देखो, क्या अपने आप उसका शेप चेंज हो रहा है? तो नहीं हो रहा है। अगर आप फिर एक उसके टुकड़े को लेकर फिर अगर फोर्स आके तोड़ोगे तब उसका शेप चेंज होगा। तो यहाँ पर क्या है, नॉर्मली उसका शेप खुद से चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। हम लोग क्या देख रहे हैं, तो खुद से उसका शेप चेंज हो रहा है कि नहीं, तो नहीं। ये अलग बात है कि फोर्स लगाने पे चेंज हो रहा है, लेकिन खुद से उसका चेंज हो रहा है तो नहीं हो रहा है। इसलिए सॉलिड का शेप कैसा होता है, तो डेफिनाइट होता है। इस चीज़ को एक छोटे से एग्जांपल से मैं क्लियर करता हूँ। मान लेते हैं कि आपने जो एक गिलास पानी लिया, जो पानी है वो क्या है, लिक्विड है, और लिक्विड का शेप कैसा होता है, तो इनडेफिनाइट, मतलब कि उसका शेप फिक्स्ड नहीं होता है। जैसे कि आप जो एक ग्लास में अगर पानी रखते हो तो ग्लास के अंदर का हिस्सा जैसा होता है ना, उसी के शेप में पानी भी आ जाता है। बट अगर उसी पानी को जो है आप किसी बड़े कटोरे में रखते हो तो जो कटोरे के अंदर का हिस्सा होगा उसी के शेप में जो है पानी आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आप जैसे जैसे बर्तन बदले जाओगे और उस पानी को जैसे दूसरे दूसरे बर्तन में रखोगे उसका शेप जो है चेंज होता जाएगा, जैसा जैसा बर्तन होगा वैसा वैसा पानी का भी शेप होता जाएगा। इसका मतलब कि पानी का शेप कैसा है, तो इनडेफिनाइट है, मतलब फिक्स्ड नहीं है। बट वही अगर मान लेते हैं कि आप किसी पेंसिल को उठा करके रखे हो एक ग्लास में, तो पेंसिल का शेप जैसा है वैसा ही रहेगा। फिर उसी पेंसिल उठा के आप कटोरे में रख दो तब भी उसका शेप चेंज होगा, तो नहीं होगा। तो यही बोला जा रहा है इनके शेप को लेकर के। तो इसको मैं आशा करता हूँ आप समझ लिए होंगे, कुछ ज़्यादा ही मैंने डिटेल में इसको बता दिया वैसे। इसके साथ अगर बात करें वॉल्यूम की, तो जो वॉल्यूम होता है सॉलिड का ये भी फिक्स्ड रहता है, क्योंकि जो पार्टिकल्स होते हैं वो पास पास में रहते हैं, एक दूसरे से ज़्यादा दूर नहीं जाते, वो एक साथ ही रहते हैं, ठीक है। तीसरा है कॉम्प्रेसिबिलिटी, आप उसको कितना कॉम्प्रेस कर पाओगे। तो यहाँ पे आप खुद देखो, पेंसिल को आप हाथ से दबाते हो तो क्या वो कॉम्प्रेस हो जाता है, क्या वो दब जाता है, तो नहीं। चौथा यहाँ पर आता है डिफ्यूज़न। तो मान लेते हैं आपके पास एक हथौड़ा और एक पेंसिल है, आप जो है हथौड़े से जब पेंसिल पे मारते हो तो क्या पेंसिल के पार्टिकल्स और हथौड़े के पार्टिकल्स क्या एक साथ मिक्स हो जाते हैं, तो नहीं होते हैं। तो ऐसा क्यों होता है, तो इसका रीज़न ये है कि देखो हमने अभी जस्ट देखा था कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ही पास पास होते हैं सॉलिड में, इस वजह से उन पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होता है वो बहुत ही ज़्यादा कम होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, डिफ्यूज़न लगभग नेग्लिजिबल, मतलब नौ के बराबर हो जाता है। इसका मतलब हुआ कि पेंसिल हो गया और हथौड़ा हो गया, उसका पार्टिकल्स एक दूसरे में मिक्स नहीं कर पाता है। यही और भी सॉलिड्स हो गए उनके साथ भी जनरली होता है। उसके बाद आता है फ्लूइडिटी। तो हमने जस्ट देखा था इसका शेप कैसा होता है, तो डेफिनाइट होता है, मतलब कि एकदम फिक्स्ड होता है। तो फ्लूइडिटी मतलब क्या होता है, जो चीज़ फ्लो करे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या ये फ्लो करता है, नहीं। पेंसिल क्या फ्लो करता है, नहीं, जैसा है वैसा ही वो रहता है। तो फ्लूइडिटी क्या हो गया, तो नेग्लिजिबल मीन्स नौ के बराबर। लास्ट में है रिजिडिटी। रिजिडिटी मतलब होता है कि आखिर वो कितना सख्त है, मतलब अगर आप उसको बेंड करना चाहो तो वो जल्दी बेंड ना हो, अगर वो जल्दी बेंड नहीं होता इसका मतलब ये बहुत ज़्यादा सख्त है। तो यहाँ पे अगर हम लोग कंपेयर करें सॉलिड, लिक्विड और गैस को, तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा सख्त कौन होता है, तो सॉलिड होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर इसको है मैक्स लिखा गया है।
अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है, साथ में कुछ बच्चों के दिमाग में भी आते हैं। लाइक पहला क्वेश्चन है कि जो रबर बैंड है उसका जो चेंज है हम लोग सेव कर पाते हैं स्ट्रेच करके, तो क्या वो एक सॉलिड है? तो देखो हाँ, रबर बैंड एक सॉलिड है। यहाँ पे उसका शेप चेंज क्यों होता है? क्योंकि हम लोग फोर्स लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं इसलिए उसका शेप चेंज हो जाता है। जैसे हम लोग फोर्स हटाएंगे तो उसका शेप वापस से पहले ऐसा हो जाएगा, लेकिन अगर हम लोग फोर्स ज़्यादा लगा देंगे तो वो टूट जाएगा। और इसी चीज़ को जो है मैंने आपको पेंसिल का एग्जाम्पल दे करके अच्छे से समझाया था। नाउ सेकंड क्वेश्चन आता है जो कि है कि जब हम लोग शुगर और सॉल्ट को किसी जार में डालते हैं और अलग-अलग जार में डालते हैं तो वो जो जार का शेप होता है वही शेप जो है शुगर और सॉल्ट ले लेता है, तो क्या ये सॉलिड है? तो इस चीज़ को जानने के लिए हम लोग जो है एक इंडिविजुअल शुगर या फिर सॉल्ट उठा लेंगे, मीन्स एक जो है शुगर या सॉल्ट का दाना उठा लेंगे हम लोग। फिर देखो आप उसके शेप को, ठीक है, शेप जो एकदम फिक्स रहेगा, चाहे आप उस शुगर या सॉल्ट को उठाकर किसी भी प्लेट में रख दो, हैंड में रखो, जार में रख दो, एकदम सेम रहेगा। अब यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन आता है जिसमें बोला गया है कि स्पंज एक सॉलिड है बट हम लोग फिर भी उसको कंप्रेस कर पाते हैं, ऐसा क्यों? जैसे बताया गया है कि स्पंज जो है उसके अंदर बहुत ही मिनट होल्स होते हैं, मीन्स बहुत ज़्यादा पतले पतले होल्स होते हैं, मानो तो पूरा स्पंज में हर जगह एकदम होल्स ही होल्स होते हैं और उस होल्स में जो है एयर ट्रैप्ड होते हैं। जब हम लोग स्पंज को दबाते हैं तो वही एयर जो है बाहर निकलता है, इस वजह से हम लोग जो है स्पंज को कंप्रेस कर पाते हैं। तो बेसिकली देखा जाए तो स्पंज के अंदर जो होल्स होते हैं ना, बहुत ज़्यादा ही होल्स होते हैं, इसमें एयर रहता है, तो हम दबाते हैं तो वही बस एयर बाहर निकलता है। लेकिन मान लो कि हमने पूरा दबा के उसका एयर को बाहर निकाल दिया और उसके बाद जब बिल्कुल भी एयर नहीं बचेगा स्पंज में तो वो और ज़्यादा दब नहीं पाएगा। तो यहाँ पर स्पंज क्यों दब पाता है? क्योंकि स्पंज के अंदर बहुत ज़्यादा ही होल्स होते हैं और उस होल्स में एयर रहते हैं। तो जैसे ही हम लोग स्पंज को दबाते हैं तो एयर जो है वो बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पे ये तीन क्वेश्चन थे, आशा करूँ आपको ये तीनों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। तो यहाँ पे जो वीडियो है अभी ये थोड़ी बड़ी हो रही है तो इसलिए मैं इस वीडियो को यहीं तक रखता हूँ। तो यहाँ पर हमने एकदम स्टार्टिंग से देखा कि मैटर क्या होते हैं, ठीक है, मैटर जो है वो पार्टिकल्स से मिलकर बने होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में स्पेस होते हैं, पार्टिकल्स कितने छोटे हैं ये भी हमने देखा, पार्टिकल्स जो है वो कंटिन्यूसली जो है मूव करते रहते हैं, इसके बारे में जाना। फिर हमने जाना कि काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, डिफ्यूज़न क्या होता है। फिर हमने देखा कि कैसे किसी चीज़ को हीट करने पे जो डिफ्यूज़न होता है वो भी तेज़ हो जाता है। फिर हमने देखा कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है और कैसे सॉलिड, लिक्विड और गैस में ये थोड़ा अलग-अलग होता है। इसके बाद हमने स्टेट्स ऑफ मैटर देखे, जिसके अंदर हमने सबसे पहला जो स्टेट है जो कि है सॉलिड स्टेट, इसके बारे में जाना। तो यहाँ तक ये था पूरा वीडियो। आशा करूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा ही मेहनत लगा है, मैंने इसे बहुत ज़्यादा ही टाइम दिया है। तो प्लीज़ जो है आप लोग जो है वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों से, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हाँ वीडियो को लाइक भी कर देना। तो इसका जो नेक्स्ट पार्ट है उसके अंदर हम लोग और चीज़ों को जो है कवर करेंगे। तो इस वीडियो से सिर्फ इतना ही, अब मिलते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट पार्ट में।